Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पत्तल वाली halwai style arbi ki sabzi ki recipe. आप इसे पूरी के साथ में खा सकते हैं, पराठे के साथ में भी खा सकते हैं और रोटी के साथ में भी खा सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनती है। पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, बनाने के बाद में कमेंट करके बताइएगा। बनाना शुरू करते हैं। यहाँ ये मैंने आधा किलो अरबी ली है जिसे मैंने पहले से उबाल के रखा है। यहाँ हम इसे छील लेंगे और उसके बाद मैं इसे चार पीसेस में कट कर लूँगी। अरबी को उबालने के बाद यदि आप एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ना तो वो अच्छे से सेट हो जाती है, तो मैश नहीं होती है। तो यहाँ हम सभी अरबी को इसी तरह से काट कर तैयार कर लेंगे। और यहाँ ही मैंने पैन लिया है, पैन में लिया है दो बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल जो हल्का सा गर्म हो जाएगा, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम है अजवाइन, एक हरी मिर्च ली है हमने बारीक कटी हुई, हींग ली है दो पिंच, दो साबुत लाल मिर्च और इन चीज़ों को हम लो फ्लेम पर भून लेंगे। आपको यहाँ पर कोई खड़ा मसाला यूज़ नहीं करना है। और दो टमाटर लिए हैं हमने जिसे कद्दूकस कर लिया है और मिला लेते हैं इससे। टमाटरों को हमें अच्छे से भूनना है तब तक जब तक कि इससे ऑयल अलग नहीं हो जाता। टमाटर हमारे भुनकर तैयार हो गए हैं, ऑयल इससे अलग हो गया है। टमाटर भुनने के बाद में आप फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना। यहाँ ही मैंने लिया है आधा कप दही, इसे मैंने बिल्कुल भी नहीं फेंटा है, ऐसे ही ले लिया है। और डायरेक्ट आप इसे डाल देना पैन में और फ्लेम को कर देना मीडियम टू हाई। और आपको इसे लगातार चलाना है, बीच में रुकना नहीं है और तब तक चलाना है जब तक कि इसमें बबल्स नहीं बनने लग जाते। जैसे इसमें बबल्स बनने लगेंगे ना तुमको पता चल जाएगा दही पकना शुरू हो गया है, वो फटेगा नहीं। आप कभी भी सब्ज़ी बनाते हैं जिसमें आपको दही डालना होता है तो हमेशा इसी बात का ध्यान रखना कि आपको उसे डालते ही लगातार चलाना है। आप सब्ज़ी पैन में बनाएँ या फिर कढ़ाई में बनाएँ, दही जो आपको डालना है तब फ्लेम को लो कर देना और डालने के बाद में तुरंत फ्लेम को मीडियम टू हाई कर देना और लगातार चलाना है। आप देखेंगे इसमें बबल्स बनने लगे हैं, यानी कि दही पकना शुरू हो गया है। अब ये फटेगा नहीं। मसाले डाल देते हैं। तो आधा चम्मच हमने लिया है हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तीखा नहीं होता है, कलर अच्छा आ जाता है इससे। और इसमें जाएगा एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर। यदि दही खट्टा है तो फिर आप आमचूर पाउडर ना डालें। थोड़ी सी कसूरी मेथी ले लेना और उसे हाथों से ऐसे ही क्रश करके आप डाल देना। आधा चम्मच से कम है जीरा पाउडर, नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब आपको इन चीज़ों को अच्छे से पकाना है ताकि हमने जो मसाले डाले हैं ना, तो ये जो सूखे मसाले हैं ना, अच्छे से इसमें भुन जाएं और ऑयल बिल्कुल अलग हो जाएगा।
आप कभी भी सब्ज़ी बनाते हैं ना तो उसका ये जो मसाला रहता है ना, इसको आप हमेशा अच्छे से भूनना, सब्ज़ी हमेशा अच्छी बनेगी। मसाला भुनकर तैयार हो गया है, ऑयल अलग हो गया है। अभी ये तो काफ़ी थिक है तो हमें इसमें ग्रेवी बनानी है। तो ग्रेवी के लिए हम इसमें डालेंगे पानी। पानी आपको नॉर्मल टेम्परेचर का लेना है। तो यहाँ मैंने लिया है आधा ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा है पानी। बाकी पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकती है इसमें, जितना आपको ग्रेवी थिक चाहिए। तो यहाँ अभी सबसे पहले हम इसमें एक उबाल आने देंगे और यहाँ पर हम इसमें डालेंगे नमक। तो जितना आप सब्ज़ी बना रहे हैं उसी हिसाब से नमक लेना है, यानी स्वादानुसार। अब जो हमने अरबियों को काट के रखा है वो हम इसमें डाल देते हैं। तो हम ये इसमें मिला देते हैं। अरबी क्या होता है, थोड़ा सा चिपक जाती है तो उसे इस तरीके से अलग कर देना। अब यहाँ पर हमें फ्लेम को करना है लो, और लो फ्लेम पर हम इसे अच्छे से पकाएंगे। तो हम इसे ढक देते हैं और हमें इसे कम से कम आठ से दस मिनट की लो फ्लेम पर पकाना है। यदि आपको पहले ही लगता है कि ग्रेवी पहले ही थिक है तो आप अभी पानी डाल सकते हो, बाद में नहीं डालना है। तो यहाँ चेक कर लेते हैं और गैस को बंद कर देते हैं। ठीक दस मिनट यहाँ पर हो गए हैं। अभी आप देख सकते हैं जो ग्रेवी की थिकनेस है वो इस तरीके से है। थोड़ा ही देर में ये और भी थिक हो जाएगी जैसे जैसे ये ठंडा होती जाएगी। तो फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और आधा चम्मच हमने लिया है गरम मसाला, मिला लेते हैं इसे। देखिए अभी इसकी ये कंसिस्टेंसी है। यदि आपको और थिक चाहिए तो फिर आप इसे चार पाँच मिनट तक और भी पका सकते हैं, वरना जैसे ठंडा हो जाएगी ना तो ये उस कंसिस्टेंसी पर आ जाती है जैसे कि पत्तल वाली अरबी की सब्ज़ी की होती है। तो यहाँ ये सब्ज़ी तो हमारी बनकर तैयार हो गई है। टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मसाले कोई एक्स्ट्रा नहीं लेने हैं, आपके किचन के रेगुलर मसाले से ही आपको ये बनानी है। तो यहाँ ही तैयार हो गई है हमारी arbi ki sabzi ki recipe. पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह की रेसिपी को आगे देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। Thank you.